और दोस्तों, एक्सीडेंट आजकल बहुत हो रहे हैं। आजकल क्या पहले भी होते थे और आजकल कुछ ज़्यादा ही हो रहे हैं। जहाँ देखो वहाँ कोई न कोई गाड़ी भिड़ी मिलेगी या किसी गाड़ी ने किसी को टक्कर मार दी होगी। क्यों हो रहे हैं, इसकी वजह जानने के लिए मैं आपको, आप मेरा वीडियो पूरा देखिए। मैं आपको इस वीडियो में आगे बताऊंगा कि रोड एक्सीडेंट होने की वजह क्या है। और एक्सीडेंट खाली फोर व्हीलर में ही नहीं हो रहे हैं, बड़ी गाड़ियों में नहीं हो रहे हैं, छोटी-छोटी गाड़ियां, टू व्हीलर, यहाँ तक कि पैदल जो चल रहे हैं लोग, वो भी रोड एक्सीडेंट का शिकार हो रहे हैं। दोस्तों बने रहे मेरे वीडियो में। मैं आपको आज के इस वीडियो में बताऊंगा कि रोड एक्सीडेंट ना हो, आप सेफ कैसे चल सकते हो और आपको क्या करना है। मैं आप वीडियो में आपको बताता हूँ, आप बने रहे मेरे वीडियो पे। मैं अजीत सिंह अपने YouTube channel ajitsinghchawaravakilji में आपका बहुत बहुत welcome करता हूँ। दोस्तों चैनल पर अगर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। मैं और मेरे चैनल पर आप विजिट करके मेरे वीडियो को आप देख सकते हैं। दोस्तों एक्सीडेंट होना और उस समय उसमें किसी की जान चले जाना, चाहे वो कोई भी व्यक्ति हो, बहुत सुनने में बहुत बुरा लगता है। और हम एक सेकंड के लिए तो एकदम से ऐसे हो जाते हैं कि कुछ सोचने समझने की हमारी शक्ति भी चली जाती है, चाहे वो किसी भी घर का व्यक्ति हो, चाहे हमारे जान का हो या पहचान का हो या ना भी हो। जैसे ही हम रोड एक्सीडेंट के बारे में सुनते हैं तो हमारे मन में एक कई तरह के ख्याल आने लग जाते हैं। हम अपनों के बारे में भी सोचने लग जाते हैं और कहीं कोई बाहर गया हुआ है तो हम उसके बारे में भी सोचते हैं, अपने बच्चों के बारे में भी सोचते हैं, अपने और इनलार्ज है या और भी रिश्तेदार है, सबके बारे में सोचते हैं। और थोड़ी देर तो हम सोचते हैं और फिर वैसे ही रूटीन में आ जाते हैं। दोस्तों जब आपको पता है कि लापरवाही से एक्सीडेंट होते हैं तो ऐसी लापरवाही हम क्यों करते हैं? एक्सीडेंट तभी होगा जब हमारी लापरवाही होगी। मैं कई जगह देखता हूं कि स्कूलों के बाहर में अक्सर देखता रहता हूं कि एक-एक टू व्हीलर पर चार-चार बच्चे बैठ-, पीछे बैठे होते हैं और एक चलाने वाला होता है। तो जब आप वो स्कूटर बनाए दो, दो लोगों के लिए है, तो आप अगर उसमें चार बच्चे बैठाओगे और फिर उनका बैग अलग से, तो फिर लापरवाही तो हमारी सामने दिख रही है। हम ऐसा क्यों करते हैं? हमें, हम खुद को भी ये पता है कि ये ठीक नहीं है, उसके बावजूद भी हम लोग रोड पे ऐसे चलते हैं। हम लोग क्या करते हैं, हेलमेट तो लगा लेते हैं और पीछे से चार बच्चे बैठा लेते हैं। तो दोस्तों आपने तो अपना हेलमेट लगा लिया, आपने अपनी सेफ्टी कर ली। अगर मान लो आपका बैलेंस बिगड़ता है या कोई भी तरीके से, या टायर पंचर होता है या और भी कोई वजह होती है, तो जब गाड़ी इनबैलेंस होएगी तो आप सोचो आपके पीछे जो बच्चे बैठे हैं उनका क्या हाल होगा। ये स्थिति मैं कई वैनों में देखता हूँ, कई टैक्सियों में देखता हूँ, बच्चे पीछे लटके हुए होते हैं।
अब पीछे लटक रहे होते हैं बच्चे और अगर अचानक ब्रेक लगाया जाए तो वो बच्चा नीचे गिर सकता है। तो ये सारे कारण क्या है, ये हमारी लापरवाही के हैं। जब हमें पता है कि ऐसा करने से एक्सीडेंट हो सकता है तो फिर हम ऐसी लापरवाही क्यों करते हैं? दोस्तों, ऐसी लापरवाही हम जानबूझ के करते हैं। अब जानबूझ के हमें पता है कि ये काम गलत हो सकता है, हमें पता भी है, देखो ये बाहर लटक रहा है, गिर सकता है। हम किसी और को देखते हैं, जब भी कहीं और को इसी को देखते हैं तो हमें कहता है अरे देखो ये पीछे बाहर लटक रहा है, ये गिरेगा, अचानक ब्रेक लगेगा तो ये गिरेगा, हमें ये पता है। तो जब हमें ये इसके बारे में पता है, उसके बावजूद भी हम अपने बच्चों को या अपने उस हालात से गुजरने देते हैं। जब पता है कि वो वैन वाला ले जा रहा है तो उसके अंदर दस बच्चों की कैपेसिटी है या सात बच्चों की कैपेसिटी है और उससे आप पंद्रह बच्चे डाल रखे हैं, तो आप क्यों भेजते हो? अब रही बात टू व्हीलर में, अगर आप लेने जाते हो, आपको पता है कि वो टू व्हीलर दो बच्चों के लिए बनी हुई है, आप उसमें चार बच्चे ठूस के भर लेते हो और खुद हेलमेट लगा लेते हो, पीछे वाले बच्चे बैठे रहते हैं। अब आपने तो अपनी सेफ्टी कर ली, उन बच्चों की सेफ्टी कहाँ है? तो दोस्तों, मैं इस वीडियो के माध्यम से ये बताना चाहता हूँ कि ऐसी दूसरी बात, जब हमें कहीं जाना होता है, चाहे आप स्कूल जा रहे हो, चाहे आप ऑफिस जा रहे हो, चाहे और कहीं भी जा रहे हो, तो हम लोगों को अपना जो टाइम है उस टाइम मैनेजमेंट को देख के चलना चाहिए। ये अगर हमें मान लो किसी जगह आधे घंटे के अंदर पहुंचना है तो हमें घर से 45 मिनट पहले निकलना चाहिए। हम लोग क्या करते हैं कि दो टाइम पे घर से निकलते हैं और फिर गाड़ी को भगाते हैं। तो जब हम दो टाइम पे निकलेंगे और गाड़ी को तेज भगाएंगे तो हमारा ध्यान क्या है कि थोड़ा इधर उधर होगा और ऐसी स्थिति में एक्सीडेंट होने के खतरे हो सकते हैं। तो कोशिश करें कि घर में मार्जिन लेके, टाइम का मार्जिन लेके निकले, जहां भी आपको जाना है, जिस समय आपको पहुंचना है, उससे आप 10 मिनट फालतू लेके चलिए, जिससे आपको भागा दौड़ी नहीं होगी और आप अपने टाइम पे पहुंच जाएंगे। थर्ड बात, जब भी अपने बच्चों को स्कूल भेजें तो स्कूल भेजने से पहले ये जिस वैन में भी आप भेज रहे हैं तो ये देखें कि उस वैन की कैपेसिटी कितनी है और वो कितने बच्चे ले जा रहा है। अगर वो बच्चे ज़्यादा ले जा रहा है तो उस वैन को आप चेंज कीजिए, क्योंकि बच्चों की जान की कीमत से बढ़ के कुछ भी नहीं है। अचानक कोई उसका बैलेंस बिगड़ा, अचानक कोई बच्चा गाड़ी ब्रेक लगा, तो कैपेसिटी से ज़्यादा बच्चे होंगे तो बच्चे बाहर गिरने का डर रहता है। चौथी बात कि जब भी आप टू व्हीलर पे आप बच्चों को लेने जा रहे हो तो कोशिश करें कि टू व्हीलर पे दो बच्चों से ज़्यादा बच्चे न ले लेकर आए, और कोशिश ये भी करें कि जो पीछे बच्चे बैठे हैं उनके भी हेलमेट लगवाइए, जिससे क्या होगा कि कल को कोई अनहोनी हो तो आपका बच्चा सेफ रहेगा। पांचवी बात, जहां भी आप जाइए पूरा समय आपका जो टाइम, जिस समय आपको पहुंचना है उससे कुछ समय पहले पहुंच जाइए, ताकि आपको भागा दौड़ी नहीं होगी। और रोड क्रॉस करते वक्त लापरवाही नहीं करें। कई बार हम देखते हैं कि कुछ लोग क्या करते हैं, हाईवे पे या जहाँ क्रॉसिंग, जहाँ भीड़ ज़्यादा रफ ट्रैफिक है, वहाँ जल्दबाजी करते हैं क्रॉस करने की। ऐसी लापरवाही न करें, आराम से रोड को क्रॉस करें, चाहे आप टू व्हीलर पे चल रहे हो, चाहे आप फोर व्हीलर पे चल रहे हो या पैदल चल रहे हो। तो ऐसी लापरवाही नहीं करेंगे तो आप एक्सीडेंट, आप एकदम सेफ रहेंगे और एक्सीडेंट का खतरा बिल्कुल नहीं रहेगा। हाईवे पे देखता हूँ कुछ लोग ऐसे गाड़ी भगाते हैं जैसे आज ही जा रहे हैं, उसके बाद तो वो रोड कभी मिलेगी नहीं, ऐसे लगेगा कि आज भगा रहे हैं, आज के बाद तो ये रोड हमें दिखेगी नहीं। ऐसा नहीं करें, आप अपने इतनी स्पीड से चलिए कि ताकि हम गाड़ी को कंट्रोल कर सकें। ओवर स्पीड गाड़ी कंट्रोल नहीं होगी और एक्सीडेंट होने का खतरा रहेगा। तो दोस्तों, रूल्स फॉलो कीजिए, रोड के जो रूल हैं वो फॉलो कीजिए। हम लोग क्या करते हैं, जब ट्रैफिक पॉइंट पे जाते हैं तो हेलमेट लगा लेते हैं या सीट बेल्ट लगा लेते हैं। क्यों? जुर्माने के डर से कि पुलिस वाला रोक नहीं ले। ऐसा नहीं करें, रूटीन रखिए अपना। जैसे ही घर से बाहर निकले अपना हेलमेट लगाइए, अपना सीट बेल्ट लगाइए। आप बच्चे साथ में हो तो बच्चों को भी बोलिए सीट बेल्ट लगाइए। तो आप अगर शुरू से ऐसी आदतें डालोगे तो एक्सीडेंट का खतरा आएगा ही नहीं और आप एकदम सेफ रहेंगे, आप भी सेफ रहेंगे, आपके बच्चे भी सेफ रहेंगे और ऐसी कोई दुर्घटना सुनने को नहीं मिलेगी। तो दोस्तों, थोड़ी सेफ्टी रखिए अपनों के लिए, खुद के लिए और अपनों के लिए। अगर ऐसी सेफ्टी रखेंगे तो फिर कभी इस तरह की कोई एक्सीडेंट की खबर सुनने को नहीं मिलेगी। मिलते हैं फिर किसी वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहे, मस्त रहे।